इजराइल नए तरीके से हूतियों को चखाएगा मजा, भारत की मदद से बनेगा काम। इजराइल और हमास में जंग जारी है। इसी बीच हूती विद्रोहियों के इजरायली जहाज़ों को निशाना बनाने की नई तरकीब इजराइल निकाल रहा है। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। इसके लिए वह दोस्त देश भारत और यूएई की मदद से आगे काम कर रहा है। इजराइल और हमास में जंग जारी है। इसी बीच हमास के समर्थित यमन के हूती विद्रोही इजराइल की ओर जाने वाले कारोबारी जहाज़ों पर निशाना लगाकर इजराइल के लिए मुसीबत खद्दीधी कर रहे हैं। ऐसे में इजराइल ने भारत से होने वाले कारोबार को जारी रखने के लिए नई तरकीब निकाली है। इस तरकीब से इजराइल को फायदा ये होगा कि इजराइल से यमन के पास लाल सागर से आने जाने वाले जहाज़ों में लदे माल को हूती विद्रोहियों से कोई खतरा नहीं होगा। हूतियों के इजरायली जहाज़ों पर किए जा रहे हमलों के बीच इजराइल अब भारत के साथ व्यापार के लिए यूएई के माध्यम से माल परिवहन करने की योजना पर काम कर रहा है। हालांकि अभी यूएई के अधिकारियों की ओर से कोई आधिकारिक टिप्पणी नहीं आई है। जानिए क्या बोले इजराइल के परिवहन मंत्री। इस संबंध में इजराइल के परिवहन मंत्री मिरी रेगेव ने एक्स पर पोस्ट में कहा कि हमने अबू धाबी से इजराइल तक माल को जमीनी रास्ते से लाने के लिए पेशेवर टीमें गठित की हैं। उन्होंने कहा कि माल के भूमि परिवहन से समय 12 दिन कम हो जाएगा और हूतियों के हमले की समस्या के कारण मौजूदा प्रतीक्षा समय भी काफी कम हो जाएगा। हम यह करेंगे और हम सफल होंगे। हालांकि मिरी रेगेव ने इस बात का खुलासा अभी नहीं किया कि यूएई से ए इजराइल तक माल की ढुलाई के लिए कौन से जमीनी रास्ते का उपयोग होगा और माल किन देशों से होकर गुजरेगा। इजरायली जहाज़ों को क्यों निशाना बना रहे हूती विद्रोही? जब से इजराइल और हमास में जंग शुरू हुई है, तभी से हूती विद्रोही इजराइल के विरोध में तनाव को बढ़ा रहे हैं। हूती विद्रोही हमास के समर्थक हैं। हूतियों को भी ईरान की ओर से मदद मिलती है। ऐसे में हमास पर इजराइल के हमले का हूती विद्रोही भी विरोध कर रहे हैं और इजरायली जहाज़ों पर अटैक कर रहे हैं। इसी बीच हमास का दावा है कि इजरायली हमलों में अब तक पच्चीस हज़ार तीन सौ से अधिक लोग मारे जा चुके हैं। दोस्तों, ऐसी और भी जानकारी सबसे पहले पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें और कमेंट करके बताएं आपको वीडियो कैसी लगी। धन्यवाद।